मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। कला श्रृंखला का यह अड़तालीसवां अंक प्रस्तुत है और आज हम जानेंगे कला के तत्व के बारे में। मित्रों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब के साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आने वाली महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। तो फिर आइए जानते हैं कला के तत्व के बारे में। किसी भी चित्रकला की रचना में कलागत तत्वों के बिना अभिव्यक्ति अपूर्ण रहती है। कलाकार के भाव, कल्पना, संवेग अमूर्त होते हैं। कला के तत्व। किसी भी चित्र की रचना में कलागत तत्वों के बिना अभिव्यक्ति अपूर्ण रहती है। एक कलाकार के भाव, कल्पना, संवेग अमूर्त होते हैं, जिन्हें वह मूर्त रूप में प्रदान करने के लिए रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत और अंतराल जैसे कला तत्वों का सहारा लेता है। इसलिए एक कलाकार को चित्र संरचना से पहले चित्रकला के मूल तत्वों का ज्ञान होना परम आवश्यक है। अब चित्रकला के कौन-कौन से तत्व होते हैं? तो चित्रकला के छह मूल तत्व हैं, जैसे कि रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत और अंतराल। तो सबसे पहले बात करते हैं रेखा की, लाइन। प्राचीन काल से ही रेखा का चित्रकला में महत्वपूर्ण स्थान रहा है। चाहे वो आदि मानव द्वारा गुफाओं में अपने मनोभावों को व्यक्त करने के लिए रेखा के द्वारा विभिन्न आकृतियां बनाई हों, या फिर अजंता की गुफाओं में खूबसूरत पेंटिंग का निर्माण रेखाओं से हुआ है। अब रेखा किसे कहते हैं? तो ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहते हैं। रेखाओं का अपना एक प्रतीकात्मक महत्व रहा है और हर प्रकार की रेखा का एक अर्थ होता है। रेखा के सामान्यतः दो भेद माने गए हैं, सरल रेखा और दूसरी वक्र रेखा। तो सरल रेखा मतलब किसी बिंदु से एक निश्चित दिशा में खींची गई रेखा को सरल रेखा कहते हैं, और वक्र रेखा, यदि रेखा खींचने की दिशा बदल जाए तो उसे वक्र रेखा कहते हैं। अब आइए देखते हैं रेखा के प्रकार और उनका प्रभाव क्या है। हर रेखा में एक अर्थ निहित होता है और उसका अपना प्रभाव होता है। जैसे कि सीधी लंबवत रेखा, यह रेखा सीधी लंबवत होती है। इस रेखा का प्रभाव गौरव, शांति, स्थायित्व, शाश्वतता, आकांक्षा आदि है।
क्षैतिज रेखा, यह एक आधार रेखा है। इस रेखा का प्रभाव है कि विश्राम, स्थिरता, शांति, मौन और संतुलन आदि का भाव इससे दिखाई पड़ता है। कोणीय रेखाएं, यह रेखा कोण बनाती है और इसका जो प्रभाव है वो व्याकुलता है। इसमें संघर्ष, बेचैनी, असुरक्षा, आघात आदि का भाव दिखाई पड़ता है। कर्णवत रेखाएं, आड़ी या तिरछी रेखाओं को कर्णवत रेखाएं कहते हैं। इस रेखा का प्रभाव है नाटकीयता, उत्तेजना, बेचैनी, व्याकुलता आदि। एक पुंजीय रेखा, ये एक ही बिंदु से समस्त दिशाओं की ओर जाने वाली रेखाएं होती हैं और इनका जो प्रभाव है वो है एकाग्रता, शक्ति, अभिलाषा, स्वदेश प्रेम, प्रसार आदि। चक्राकार रेखाएं, यह रेखा एक घूमते हुए चक्कर के आकार की होती है। इस रेखा का प्रभाव है भ्रम, संघर्ष, उत्तेजना, गति, शक्ति आदि। प्रवाही रेखा, यह एक लहरदार प्रवाह में दिखाई देती है और इसका जो प्रभाव है वो गति, लावण्य, माधुर्य आदि। अब आइए देखते हैं रूप यानी कि आकृति, आकार या फिर अंग्रेजी में कहें शेप। किसी रूप आकार का निर्माण छोटे-छोटे बिंदुओं से होता है। बिंदुओं को आपस में निश्चित आकार में जोड़कर किसी रूप का निर्माण होता है। रूप के महत्व के आधार पर दो भाग किए गए हैं, पहला सक्रिय रूप और दूसरा सहायक रूप। सक्रिय रूप क्या है? किसी चित्र में प्रमुख भूमिका निभाने वाली आकृतियों को सक्रिय आकृति कहते हैं और सक्रिय रूप को बल एवं महत्व प्रदान करने हेतु अन्य आकृतियां सहायक आकृतियां कहलाती हैं। कुछ आकारों और उनका, उनके भावों को समझ लेते हैं। जैसे चौकोर और आयताकार रूपों में स्थिरता और शांति होती है और गोलाकार रूपों में लयात्मकता होती है। त्रिभुजाकार रूपों में निरंतरता, विकास व ऊर्जा का संकेत मिलता है। और इसी प्रकार उल्टी जो त्रिभुजाकार आकृतियां होती हैं, उल्टी त्रिभुजाकार आकृतियों में अशांति और नारीत्व का भाव प्रदर्शित होता है। अंडाकार रूप में लावण्य, सृजनशीलता, आह्लाद आदि का भाव दिखाई पड़ता है। इसी प्रकार टेढ़े मेढ़े लहरदार रूपों में अस्थिरता, अनिश्चितता, चंचलता, व्याकुलता आदि का भाव दिखाई पड़ता है।
वर्ण यानी कलर। वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। वर्ण प्रकाश का गुण है। प्रकाश की किरणों द्वारा ही हम किसी वस्तु के रंग को देख सकते हैं। वर्ण के मुख्यतः तीन गुण होते हैं, पहला रंगत, दूसरा मान, तीसरा सघनता। पहला रंगत आइए देखते हैं। रंगत यानी ह्यू, रंग की प्रकृति को रंगत कहते हैं, जैसे कि नीलापन, पीलापन, लालपन। और इसी प्रकार मान यानी कि वैल्यू को, यह रंगत के हल्के और गहरेपन का मान होता है, जैसे कि गहरा लाल, हल्का लाल। यदि किसी रंग में सफ़ेद रंग मिला दिया जाए तो उस रंग का मान बढ़ जाता है, और यदि किसी रंग में काला रंग मिला दिया जाए तो उस रंग का मान कम हो जाता है। सघनता यानी इंटेंसिटी, यह रंग की शुद्धता का परिचायक है। जितना अधिक वर्ण शुद्ध होगा उतना ही उसका घनत्व होगा। मिश्रित वर्णों का घनत्व कम होता है। अब आइए देखते हैं प्राथमिक रंग कौन-कौन से हैं। ऐसे रंग जो अन्य रंगों के मिश्रण से नहीं बनाए जाते वे प्राथमिक रंग होते हैं। जैसे प्रकाश के प्राथमिक रंग हैं लाल, नीला, हरा, और पदार्थों के प्राथमिक रंग हैं नीला, पीला, लाल। इसी प्रकार द्वितीयक रंग, किन्हीं दो रंगों के मिलाने से जो रंग प्राप्त होता है उन्हें द्वितीयक रंग कहते हैं। यानी कि जो प्राथमिक रंग हैं लाल, नीला, पीला, इनके, इनको आपस में मिलाने से जो रंग प्राप्त होते हैं उन्हें हम द्वितीयक रंग कहते हैं। जैसे लाल और नीला को मिलाने से बैगनी प्राप्त होता है, और लाल और पीला को मिलाने से नारंगी प्राप्त होता है, और पीला और नीला को मिलाने से हरा रंग प्राप्त होता है। इसी प्रकार तृतीयक रंग होते हैं। किन्हीं दो द्वितीयक रंगों को मिलाने से ये तृतीयक रंग हमें प्राप्त होते हैं। जैसे कि बैगनी और नारंगी को मिलाने से रसेट मिल जाता है, बैगनी और हरा को मिलाने से आलिव रंग प्राप्त होता है, और हरा और नारंगी को मिलाने से सिरोटन रंग प्राप्त होता है। अब आइए जानते हैं वर्णों के प्रभाव और विशेषताओं के बारे में। जैसे कि लाल रंग है, यह एक गर्म रंग है। इसमें उत्तेजना, प्रेम, हिंसा, क्रोध, कामुकता, खतरा आदि का भाव दिखाई पड़ता है। पीला रंग, यह गर्म वर्ण के साथ गर्म और ठंडे वर्णों के साथ ठंडा प्रभाव देता है। इसमें प्रसन्नता, प्रफुल्लता, दिव्यता और बुद्धिमत्ता तथा गर्व आदि का भाव व्यक्त होता है। नीला रंग, यह एक ठंडा रंग है। इसमें शीतलता, आनंद, राजस्व, आकाश, ईमानदारी, लगन आदि का भाव झलकता है। हरा रंग, यह भी शीतल रंग है और इससे शिथिलता, ताजगी, यौवन, समृद्धि, प्रफुल्लता, बसंत आदि का भाव आता है। नारंगी रंग, यह गर्म रंग की श्रेणी में आता है और इससे दिव्य ज्योति, ज्ञान, वीरता आदि का भाव प्रदर्शित होता है।
बैगनी रंग यह राजसी समृद्धि, वैभव, मृत्यु, रहस्य आदि का भाव लिए हुए है। काला रंग यह तटस्थ रंग है और इससे प्रकाशहीन, उत्तेजनाहीन, गंभीर, अंधकार, भय, पाप, निराशा, संताप आदि भाव प्रकट होते हैं। तान यानी टोन। तान का तात्पर्य है रंग के हल्के एवं गहरेपन को कहा जाता है। किसी भी रंग में सफ़ेद एवं काले की मात्रा के अंतर से उसके अनेक तान प्राप्त कर सकते हैं। तान को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला है छाया यानी कि डार्क, दूसरा मध्यम प्रकाश या मिडिल टिंट और तीसरा है प्रकाश यानी लाइट। तान के प्रयोग से द्विआयामी धरातल पर त्रिआयामी गुण उत्पन्न किया जा सकता है। अब आइए देखते हैं पोत या वयन या फिर टेक्सचर। टेक्सचर किसी धरातल का गुण पोत कहलाता है। प्रत्येक वस्तु में अंतर पोत के माध्यम से किया जाता है, जैसे चिकने, खुरदरे अथवा फिसलन युक्त धरातल पर। पोत के तीन प्रकार माने गए हैं। पहला है प्राप्त या कल्पित पोत, यह प्रकृति तथा मानव निर्मित वस्तुओं में होता है। दूसरा अनुकृत पोत, इस पोत के प्रभाव से द्विआयामी धरातल पर त्रिआयामी प्रभाव उत्पन्न किया जा सकता है। तीसरा सृजित पोत, यह यंत्रों तथा साधनों की सहायता से सृजित किया जाता है। अंतराल यानी स्पेस। चित्रकार जिस चित्रभूमि पर अंकन करता है वह स्पष्टतः द्विआयामी होती है और यही अंतराल होता है। अंतराल में सभी प्रकार के रूपों को संयोजित किया जा सकता है। अंतराल का विभाजन दो प्रकार से किया जा सकता है, पहला समविभाजन और दूसरा असम विभाजन। समविभाजन में रेखाओं के माध्यम से चित्र भूमि को इस प्रकार विभाजित करना होता है कि दाएँ तथा बाएँ भाग समान हों। इस विभाजन से चित्र में शक्ति तथा संतुलन के भाव को प्रदर्शित किया जाता है। और असम विभाजन में चित्र भूमि को कल्पना के आधार पर विभाजित करना असम विभाजन कहलाता है। इस विभाजन के द्वारा चित्र में गति तथा तनाव को प्रदर्शित किया जाता है। इस विभाजन में कलाकार किसी नियम में नहीं बनता है। इस संयोजन में सृजनात्मकता को महत्व मिलता है और यह विभाजन सौंदर्य एवं क्रियाशीलता का भाव उत्पन्न करता है। अंतराल का न केवल भाव निरूपण में ही महत्व है, वरन इससे द्विआयामी चित्रतल पर कलाकार वस्तु का त्रिआयामी प्रभाव भी दिखाने में समर्थ होता है।
अब आइए कला के तत्व पर आधारित पिछले वर्षों में आए हुए प्रश्नों को भी देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, वर्ण क्या है? ए प्रकाश की संपत्ति, बी संवेदना की संपत्ति, सी रेखांकन की संपत्ति, डी वस्तु की संपत्ति। तो इसका सही उत्तर है ए प्रकाश की संपत्ति। हमें वस्तुओं का रंग बोध प्रकाश की किरणों के द्वारा ही होता है। ये प्रकाश की किरणें वस्तु से प्रतिबिंबित होकर रेटिना पर पहुंचती हैं। अतः रंग जो है वो प्रकाश का गुण है, यानी कि संपत्ति है। अगला प्रश्न है, रंग के हल्के व गहरेपन को क्या कहा जाता है? ए मान, बी तान, सी सघनता, डी पोत। तो इसका सही उत्तर है बी तान। तान यानी कि रंगत के हल्के व गहरेपन की ओर संकेत करती है। किसी भी रंग में श्वेत तथा काले के मिश्रण से विभिन्न प्रकार की तान प्राप्त की जा सकती है। रंग क्या है? A coloured stick, B colour cake, C colour bottle, D प्रकाश का गुण। तो इसका सही उत्तर है डी प्रकाश का गुण है। अगला प्रश्न है, रंगों को अधिक मिलाने से क्या खत्म होता है? ए विस्कोसिटी, बी तान, सी मान और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है मान खत्म हो जाता है। अगला प्रश्न है, रंग को तकनीकी भाषा में कहते हैं? A hue, B value, C chroma, D VIBGYOR. तो इसका सही उत्तर है ए ह्यू। रंग को तकनीकी भाषा में ह्यू कहते हैं। ह्यू तकनीक से नीले, पीले और लाल रंग की विशेषता को हम जानते हैं। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष के रंगों का क्रम बताइए। ए हरा, लाल, पीला, आसमानी, बैगनी, नारंगी, नीला। बी बैगनी, नारंगी, आसमानी, हरा, पीला, नीला, लाल। सी पीला, बैगनी, हरा, लाल, आसमानी, नारंगी, नीला। डी आसमानी, नीला, बैगनी, हरा, पीला, लाल, नारंगी। बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें सही उत्तर है बी बैगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी, लाल। इंद्रधनुष का निर्माण सात रंगों से होता है और इन रंगों का क्रम बैगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी, लाल, यानी इसको संक्षिप्त में बोले तो विबग्योर होता है। किस वर्ण में कंपन गीत सबसे अधिक होती है? ए पीला, बी नीला, सी बैगनी, डी लाल। इसका सही उत्तर है सी बैगनी। बैगनी से कम कंपन नीला होता है, उससे कम कंपन पीले में होता है तथा पीले से भी कम कंपन लाल में होता है। अगला प्रश्न है, कौन से रंगों में अधिक भार होता है? ए ठंडे रंग, बी जल रंग, सी तैल रंग, डी गर्म रंग।
तो इसका सही उत्तर है डी गर्म रंग। रेखा तथा रूप के समान वर्णों में भी भार होता है। गहरे वर्णों में अधिक तथा हल्के वर्णों में कम भार होता है। अगला प्रश्न है, गर्म रंग कौन सा है? ए नारंगी, बी लाल, सी पीला, डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर उपर्युक्त सभी यानी डी है, यानी कि तीनों रंग गर्म रंग की श्रेणी में आते हैं। अगला प्रश्न है, लाल रंग किसका प्रतीक है? ए घृणा का, बी प्रेम का, सी शांति का, डी पराक्रम का। तो इसका सही उत्तर है डी पराक्रम का। अगला प्रश्न है, उस रंग का चयन करें जो तेज गर्म यानी कि रंगों का हिस्सा नहीं होता है। ए लाल, बी नारंगी, सी नीला, डी पीला। तो इसका सही उत्तर है सी नीला रंग, क्योंकि यह ठंडा रंग होता है, ये गर्म रंग के हिस्से में नहीं आता है। अगला प्रश्न है कि आप किन दो रंगों को मिलाकर लगभग काला रंग बनाएंगे? ए लाल प्लस नीला, बी हरा प्लस लाल, सी भूरा प्लस नीला, डी भूरा प्लस हरा। तो इसका सही उत्तर है सी भूरा प्लस नीला को मिलाने से काला रंग मिल जाता है। अगला प्रश्न है कि ऑफसेट कलर प्रिंटिंग के चार कलर होते हैं। ए लाल, हरा, नीला, काला, B cyan, magenta, yellow, black, C हरा, लाल, पीला, नीला और डी नीला, लाल, पीला, काला। तो इसका सही उत्तर है बी, यानी कि ऑफसेट कलर प्रिंटिंग के चार कलर होते हैं, सियान, मैजेंटा, येलो और ब्लैक। कलर प्रिंट के समय रेड, ग्रीन, ब्लू को सी एम वाई के में बदल दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि ग्वास रंगों की प्रकृति कैसे होती है? ए पारदर्शी, बी अल्प पारदर्शी, सी परावर्ती, डी अपारदर्शी। तो इसका सही उत्तर है डी अपारदर्शी। रेखाओं द्वारा भाव प्रदर्शन किस शैली की विशेषता है? ए अजंता, बी बाघ, सी मुगल, डी राजस्थानी। तो इसका सही उत्तर है ए अजंता। रेखाओं के द्वारा ही भाव प्रदर्शन अजंता की गुफा की चित्रशैली की विशेषता रही है। अजंता में कितने प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग किया गया है? ए दो, बी बीस, सी बाईस और डी इक्कीस। तो इसका सही उत्तर है कि बीस, यानी कि अजंता में करीब बीस प्रकार की रेखा शैलियां प्रयुक्त की गई थी। चित्र में रेखा का क्या कार्य है? ए आकृति को रूप देती है, बी प्रवाह पैदा करती है, सी चित्र को उभारती है, या फिर डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है कि डी उपयुक्त सभी है।
चित्र में रेखा आकृति को रूप देती है और चित्र को उभारती है और उसमें एक प्रवाह पैदा करती है। अगला प्रश्न है कि भारतीय चित्रकला का रंग विधान किसका भाग है? ए सादृश्य का, बी रूप भेद का, सी प्रमाण और डी वर्णिका भंग। तो इसका सही उत्तर है डी वर्णिका भंग। भारतीय चित्रकला का रंग विधान वर्णिका भंग का भाग है। अगला प्रश्न है कि भारतीय चित्रकला में रंग के साथ महत्व है ए प्रकाश और छाया का, बी परिप्रेक्ष्य का, सी रेखा का, डी मॉडलिंग का। तो इसका सही उत्तर है सी रेखा का। यानी कि भारतीय चित्रकला जीवन के भौतिक एवं आध्यात्मिक पक्षों की सुंदर अभिव्यक्ति रही है, जिसमें रेखा और रंग मिलाकर चित्रित अभिव्यक्तियों को बहुआयामी बनाते रहे हैं। तो फिर आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।